Hello everyone, welcome back to NamasteCanada. मैं हूं नीरज और अभी की जो वीडियो है उसका टाइटल है Pakistan is not paying for IndianMedicine, करोड़ों का भुगतान नहीं कर पा रहा Pakistan. ये WorldAffairs यूट्यूब चैनल से है। टाइटल से ही काफ़ी फनी लग रहा है ये, लेकिन पहले वीडियो देखते हैं और वीडियो के एंड में अपनी डिस्कशन इसके बारे में करेंगे। तो let's start the video.
नमस्कार and I welcome you to WorldAffairs। मैं हूं prashant dhawan। Now recently Bharat के जो विदेश मंत्री हैं डॉक्टर एस जयशंकर, इन्होंने पार्लियामेंट में खड़े होकर ये कहा है कि Pakistan भारत से बहुत ही बड़े स्केल पर मेडिसिन तो परचेज कर रहा है मगर इसकी पेमेंट नहीं कर रहा। यहाँ पर आप देख पाओगे, इस पर आपको आर्टिकल दिखेगा कि Pakistan की जो फार्मा कंपनीज हैं जो India से मेडिसिन ड्रग्स परचेज करती हैं, ये लोग 430,000 डॉलर्स की जो पेमेंट है ये रोक कर बैठ गए हैं टू दी इंडियन एक्सपोर्टर्स। और इंटरेस्टिंग बात देखिए, सबसे फैसिनेटिंग बात यहाँ पर जयशंकर साहब ने ये बताई कि as per the available records Pakistan ने अप्रैल 2021 से दिसंबर 2021 तक टोटल 203 मिलियन डॉलर की दवाइयां परचेज करी है फ्रॉम India. अब और इंटरेस्टिंग बात मैं आपको ये बताता हूं कि ऐसा नहीं है कि डॉक्टर एस जयशंकर ने ऐसे ही ये जो स्टेटमेंट है पार्लियामेंट में खड़े होकर दे दी, इसके पीछे एक रीजन भी है।
It's too much.
रीजन यहाँ पर यह है कि सुब्रमण्यम स्वामी जी जो राज्यसभा में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, इन्होंने ओपनली एक क्वेश्चन रखा सरकार के सामने कि भारत सरकार हमको ये बताए कि हम लोग कितनी दवाइयां एक्सपोर्ट करते हैं Pakistan को और क्या Pakistan सारी पेमेंट्स हमको दे रहा है। क्योंकि स्वामी जी ने यहाँ पर यह कहा कि बहुत सारे इंडियन सप्लायर्स हैं वो कंप्लेन कर रहे हैं भारत सरकार को और वेरियस मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स को कि देखिए हम लोग तो Pakistan को दवाई देते हैं, इसमें एक ह्यूमैनिटेरियन इशू भी आता है, मगर जब वो लोग इसकी पेमेंट ही नहीं करेंगे तब आप बताइए हमारे सामने क्या ऑप्शन आ जाती है। तो ये क्वेश्चन सबसे पहले रेज किया था सुब्रमण्यम स्वामी जी ने, उसके रिप्लाई में डॉक्टर एस जयशंकर साहब ने बताया है कि देखिए ये स्थिति है अभी के लिए। Now discuss करते हैं कि India Pakistan दोनों के लिए ये इशू कितना इंपॉर्टेंट है, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि इतिहास में पहली बार India के एक्सपोर्ट्स ने कौन सा माइलस्टोन क्रॉस किया है। रिसेंटली इस पर बहुत आर्टिकल पब्लिश हुए हैं, मैंने वीडियो भी बनाई थी। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन 500 बिलियन, 400 बिलियन, 250 बिलियन डॉलर्स या फिर 300 बिलियन डॉलर्स।
B 400 billion dollars.
comment section में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। नाउ जैसे कि आप सबको पता है कि India और Pakistan के बीच में जो ट्रेड है ये ब्लॉक कर रखा है, बिल्कुल सस्पेंड कर रखा है Pakistan के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने। India अपनी तरफ से चाहता है कि India Pakistan का ट्रेड हो, हमें कोई इशू यहाँ पर है नहीं, मगर इमरान खान का यहाँ पर यह स्टांस है कि आर्टिकल 370 जो रिमूव कर दिया India ने, जब तक India ये आर्टिकल रिस्टोर नहीं कर देता Pakistan India के साथ ट्रेड नहीं करेगा। अब ये जो डिमांड है काफी हद तक स्टूपिड भी है, क्योंकि आप देखोगे 2019 से लेकर 2022 अब आ चुका है। कश्मीर में धीरे धीरे जो सिचुएशन है इंप्रूव हुई है। अब तो बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट हो रही है कश्मीर में। हमने रिसेंटली देखा है कि गल्फ कंट्री से एक ह्यूज डेलीगेशन आया है। बहुत ही जल्दी बताया जा रहा है कि कश्मीर में एटलीस्ट 10 से लेकर 15 बिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट अनाउंस हो सकती है। इससे पहले भी मैंने आपको बताया था कि यूएई की एक बहुत ही मेजर कंपनी है, ये अब जम्मू कश्मीर में एक मॉल भी बनाएगी। तो जब इतनी प्रोग्रेस हो रही है, इन्वेस्टमेंट्स आ रही है जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर फाइनली प्रोग्रेस कर रहा है, हम आर्टिकल 370 क्यों वापस लेके आएंगे? मगर इमरान खान अपनी जिद पे काफ़ी हद तक अड़े हैं, इनको आर्टिकल 370 वापस चाहिए। नाउ अगर हम जाएं 2019 में, जब इनिशियली इमरान खान ने India के साथ ट्रेड सस्पेंड कर दिया था, उस वक्त एक बहुत ही अजीब सी बात हुई। अचानक से Pakistan में क्योस मच गया कि अगर India के साथ हम TradeBan करते हैं तो हमारी दवाइयाँ कहाँ से आएगी, क्योंकि Pakistan में जो ड्रग मैन्युफैक्चरर्स हैं उन्होंने इमरान खान के सामने ओपनली बोल दिया कि आप देश को बहुत ही बड़े मेडिसिन क्राइसिस की तरफ धकेल देंगे, क्योंकि अगर India से जो रॉ मटेरियल है दवाइयाँ बनाने का, जी हाँ, हम ना सिर्फ दवाइयाँ, हम काफ़ी बार रॉ मटेरियल भी एक्सपोर्ट करते हैं दवाइयों का टू Pakistan, एपीआई आप कह लीजिए, उस एपीआई से Pakistan फिर दवाइयाँ बनाता है। तो Pakistan के ड्रग मैन्युफैक्चरर्स ने ओपनली कह दिया कि 30 से लेकर 35% दवाइयाँ हम नहीं बना पाएंगे, एक ह्यूज शॉर्टेज हो जाएगी Pakistan में दवाइयों की अगर India का रॉ मटेरियल नहीं आया। और ये मैं नहीं कह रहा, ये Pakistan का न्यूज़ पोर्टल मैं आपको दिखा रहा हूं, द न्यूज़ इंटरनेशनल। तो जब 2019 में इमरान खान पे काफ़ी प्रेशर आया, इनकी जनता ने कह दिया कि आप हमको क्यों दंडित कर रहे हैं आर्टिकल 370 के इशू को लेकर, तब इमरान खान ने किया एक यू टर्न। यू टर्न के अंडर इन्होंने कहा कि चलिए ठीक है, हम लोग सिर्फ India से जो दवाइयाँ आ रही है ना, इस पर जो बैन लगा है ये लिफ्ट कर देंगे, बाकी और कुछ India से कुछ नहीं आएगा, बस दवाइयाँ आएंगी। और तब से लेकर अब तक हम देख रहे हैं 2019, 20, 21, अब 22 चल रहा है, 3 साल से ऊपर हो चुके हैं, आप इमेजिन कर सकते हैं। और ये अजीब सा TradeBan चल रहा है। मैं इतिहास में पहली बार ऐसा TradeBan देखा होगा जहाँ पे सब कुछ हम बैन कर देते हैं मगर दवाइयाँ परचेस करते रहेंगे। और यहाँ पे मुझे पता है जेन्युइनली आपका क्वेश्चन ये आएगा, बट सर एपीआई बनाने में, रॉ मटेरियल बनाने में बहुत सारी दवाइयों के चाइना कहा जाता है कि बहुत आगे है, हम खुद चाइना पे डिपेंडेंट हो गए थे कोविड वैक्सीन के लिए जब हमको एपीआई चाहिए था। तो Pakistan की अगर इतनी अच्छी दोस्ती है चाइना के साथ, तो अब तक India को इन्होंने रिप्लेस क्यों नहीं कर लिया? देखिए, रॉ मटेरियल वैक्सीन के सर्टन टाइप का चाइना बनाता है, मगर और जगह आप अगर देखो और वेरियस टाइप के ड्रग्स होते हैं, मेडिसिन होती है, उसका रॉ मटेरियल बहुत ही बड़े स्केल पर India बनाता है, बहुत ही ज़्यादा सुपीरियर क्वालिटी का। India को ऐसे ही नहीं दुनिया में टाइटल मिला है वर्ल्ड्स फार्मेसी का। आप सबको पता है कि चाइना कितना अग्रेसिव है एक्सपोर्ट्स को लेकर, मगर तब भी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में, दवाइयों की इंडस्ट्री में ये लोग India को बीट नहीं कर पाए। तो Pakistan ने कोशिश खूब करी कि चाइना रिप्लेस कर दे India को इनकी मार्केट में, फार्मास्यूटिकल मार्केट में, मगर आज 2022 में भी ऐसा नहीं हो पाया। जैसे आपने देखा कि 2021 के पूरे साल में भी नहीं, अप्रैल से लेकर दिसंबर में ही Pakistan ने 200 मिलियन डॉलर की IndianMedicine परचेज करी है। और लगता नहीं है कि आने वाले समय में भी Pakistan India पर जो डिपेंडेंस है इसको हटा पाएगा। हर साल इनकी सरकार इशू कर देती है एक S R O, S R होता है स्टैट्यूटरी रेगुलेटरी ऑर्डर, ये इशू करते हैं, कहते हैं ठीक है India से मेडिसिन ले लो, इनके लोग आते हैं यहाँ पर ऑर्डर देते हैं। और हम लोग भी, अब India की भी ग्रेटनेस आप अगर देखो, Pakistan ने हमारे देश को तोड़ने की बातें करी हैं काफ़ी बार, जो खालिस्तान मूवमेंट है उसको सपोर्ट किया है, कश्मीर में सेपरेटिस्ट है उनको सपोर्ट किया है, हम पे एयर ब्लॉकेड भी लगा दिया। हमारे कई स्टूडेंट्स थे जिनको पढ़ने के लिए जाना था, मान लो सेंट्रल एशियन कंट्रीज में, यूरोप में पढ़ने के लिए जाना था, हमारे कई स्टूडेंट्स को ज़्यादा पैसे पे करने पड़े क्योंकि वो सीधा Pakistan का एयर स्पेस यूज़ नहीं कर पा रहे थे, फ्लाइट को नीचे इस तरीके से होकर यूरोप जाना पड़ा। इस सब की वजह से जो आम इंसान है India में उसको काफ़ी बार बीस तीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करने पड़े अपनी एयर टिकट के लिए। ये सब देखते हुए भी, इस सब के बावजूद India की मैं ग्रेटनेस कहूंगा, हमने ये नहीं कहा Pakistan को, बड़ा आसान था हमारे लिए, हमने कहा कि ठीक है जब टोटल TradeBan होगा तो ऐसे ही होगा, दवाइयों पर भी हम लगाते हैं बैन। उस केस में क्या होता कि Pakistan के जो इंपोर्टर्स हैं ये जाते हैं यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में, फिर यूएई से ऑर्डर देते India में, क्या दवाइयाँ तो India की दवाइयाँ पहुंचती यूएई में, फिर घूम फिर के पहुंचती Pakistan में। इससे इवेंचुअली Pakistan के आम नागरिक को नुकसान होता, दवाइयों के दाम आराम से 50 से लेकर 60% बढ़ सकते थे और उस सब के अलावा कई रॉ मटेरियल जो इनको चाहिए थे उसमें कई महीने की देरी आ सकती थी। ओवरऑल Pakistan में दवाइयों की शॉर्टेज पड़ सकती थी, मगर आउट ऑफ आप कह लीजिए शेयर ह्यूमैनिटी हमने कभी भी Pakistan के अगेंस्ट वो कार्ड प्ले नहीं किया। मगर अब जो ये नया इशू सामने आ रहा है कि Pakistan की जो फार्मा कंपनीज हैं ये पेमेंट ही नहीं कर रही इंडियन कंपनीज को, ये प्रॉब्लम अगर ऐसे ही बनी रहती है तो कोई बड़ी बात नहीं है, इंडियन गवर्नमेंट का स्टांस चाहे कुछ भी हो, हमारी कंपनीज खुद ही पर्सनल लेवल पर बॉयकॉट कर दे Pakistan की फार्मा इंडस्ट्री को ये कहकर कि पेमेंट ही नहीं करते ये लोग। I mean कितनी अजीब बात है कि आपने कुछ हमसे परचेज किया उसकी आप पेमेंट ही नहीं कर रहे, वो भी दवाइयाँ जो इतनी ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट आइटम है। अब ऑब्वियसली देखिए Pakistan में आज के समय डॉलर्स की कमी है, एक इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहा है, तो कहीं ना कहीं इनके यहाँ प्रॉब्लम आएगी। मगर कब तक इंडियन सप्लायर्स यहाँ पर एकोमोडेट करेंगे, बर्दाश्त करेंगे Pakistan की इस प्रॉब्लम को, क्योंकि इनिशियली जो ये पेमेंट्स का इशू है ये चल रहा है 2021-22 से, आज 2022 हो गया है, तो बहुत सी पेमेंट्स अब बढ़ चुकी हैं। और याद रखिएगा इंडियन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में एक ह्यूज बूम आ रखा है। हमने पिछले फाइनेंशियल ईयर में 24.44 बिलियन डॉलर्स के एक्सपोर्ट किए थे। India को कमी नहीं है एक्सपोर्ट मार्केट की, इंडियन एक्सपोर्टर्स आराम से कोई बाहर की कंपनी, कोई अफ्रीका का देश, कोई और रीजन में और की देश है बांग्लादेश, वहां पे हम एक्सपोर्ट करना स्टार्ट कर देंगे। तो कहीं ना कहीं देखिए Pakistan की गवर्नमेंट को इस इशू पर देखने की आवश्यकता है, नहीं तो इनके कंट्री में ही एक बहुत ही बड़ा मेडिसिन का क्राइसिस आ जाएगा और इसका रीज़न यही होगा कि ये लोग पेमेंट नहीं कर रहे दवाइयों की। नाउ वापस आते हैं अपने एमसीक्यू की तरफ कि for the first time in history India के जो एक्सपोर्ट्स हैं, गुड्स के, सर्विसेज की बात नहीं कर रहा, गुड्स के जो एक्सपोर्ट्स हैं, इन्होंने कौन सा माइलस्टोन क्रॉस किया है? तो सही उत्तर इसका है option option B is the right answer, 400 billion US dollars का for the first time in history. याद रखिएगा ये एक ऐतिहासिक मोमेंट है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं वेरियस एग्जाम्स में। और हाँ, कल सुबह 10 बजे unacademy का फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्ट है, free of cost all India test. यहाँ पे आपको बस पार्टिसिपेट करना है, रैंक आए ना आए, रैंक 1 आए, रैंक 1000 आए, डज नॉट मैटर। आपने अगर यहाँ पे पार्टिसिपेट कर लिया तो पॉसिबिलिटी है कि आपका नाम आ सकता है 500 लकी विनर्स की लिस्ट में और आप जीत सकते हैं अमेजॉन गिफ्ट वाउचर। सिंपली जाओ यहाँ पर comment सेक्शन में, लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा, इस लिंक पे क्लिक करो, ये पेज फिर आपके सामने खुल जाएगा। यहाँ पे आपको दिखेंगे धोनी, यहाँ पे अपना नंबर डाल दो और एनरोल कर लो। कोड यहाँ पे अगर आपसे मांगते हैं, कोड डाल दीजिएगा पी डी टेन और अपने आप यहाँ पे आप एनरोल हो जाओगे। सुबह 10 बजे टेस्ट से पहले आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी कि तैयार हो जाइए, टेस्ट स्टार्ट होने वाला है, टेस्ट अटेम्प्ट करिए। हाँ, लाइव टेस्ट अटेम्प्ट करोगे तभी अमेजॉन वाउचर आपको मिल सकता है। आपका यहाँ पे अगर नाम आ गया लकी ड्रॉ में, सीधा आपको ईमेल आएगा unacademy की तरफ से and you can get the Amazon gift voucher. तो एनरोल करिए इन अनअकैडमीज टेस्ट, कल सुबह 10 बजे टेस्ट है, make sure to attempt it.
तो वीडियो आपने देखा कि पाकिस्तानी कंपनीज़ ने जो है वो पेमेंट नहीं की इंडियन फार्मास्यूटिकल एक्सपोर्टर्स की। ये काफ़ी सॉरी सिचुएशन है। <clears throat> अब सुब्रमण्यम स्वामी जी ने ये क्वेश्चन पार्लियामेंट में रेज़ किया, which is a valid question, क्योंकि बहुत सारी कंप्लेंट्स आ रही होंगी, उनके पास भी लोग कांटेक्ट कर रहे होंगे। तो डॉक्टर जयशंकर ने उनको रिस्पॉन्ड करके ये सारी डिटेल्स दी। तो ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है रिकॉर्ड पे होना कि अगर यहाँ से कुछ बिज़नेस उन्होंने बैन किए हैं, जैसे एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस हो गई या और भी कई चीज़ें जो India से Pakistan जाती थी या वहाँ से यहाँ आती थी, तो वो पूरा बैन किया हुआ है। तो ये मेडिसिन्स उनकी ज़रूरत है, सिंस उनकी ज़रूरत है तो इसलिए उन्होंने ये बैन नहीं किया, तो इसको एग्जाम्पशन रखा। और India भी ह्यूमैनिटेरियन एस्पेक्ट को देख के मेडिसिन्स की सप्लाई को कंटिन्यू रख रहा है। मुझे ये पॉलिसी ठीक लगती है, उसका कारण है India ने पहले मोस्ट फेवर्ड नेशन का स्टेटस दिया था, वो गलत था, India ने वो वापस ले लिया क्योंकि Pakistan ने कभी उसको रेसिप्रोकेट नहीं किया। लेकिन India को एक गुडविल जेस्चर एनी केस रखना चाहिए और India ने रखा भी कि मेडिसिन जो हैं अगर उन्होंने अलाउ की हैं तो India allowed its businessman to send medicine over to Pakistan. लेकिन वहाँ से अगर पेमेंट नहीं आएगी तो इन्होंने सही बात की कि यहाँ का बिजनेसमैन खुद ही सोचेगा कि आ, मुझे उनके साथ ट्रेड नहीं करनी क्योंकि पेमेंट तो आती नहीं है। तो उसके अलावा India के पास बहुत ऑप्शंस हैं दुनिया भर में जो मेडिसिन्स बेचने के लिए। हमने देखा ही पूरी दुनिया में जो मेडिसिन्स हैं, चाहे उनके रॉ मटेरियल हो हो या चाहे फिनिश प्रोडक्ट्स हों, बहुत सारी मेडिसिन जो हैं India से बाहर एक्सपोर्ट होती हैं। तो India के पास मार्केट की कमी तो नहीं है, लेकिन I don't know कि वो ऐसे पेमेंट क्यों नहीं कर रहे और अपने ही पैरों पे कुल्हाड़ी मारने पे क्यों तुले हुए हैं। लेकिन एनीवेज अगर तुले हुए हैं तो मुझे लगता है कि गवर्नमेंट डायरेक्टली बैन करे उससे पहले बिजनेसमैन को खुद ही ये डिसीजन लेना चाहिए कि उनके साथ ट्रेड नहीं करनी, क्योंकि गवर्नमेंट बैन करने में एक गवर्नमेंट के ऊपर नेगेटिव इमेज ज़रूर आएगा। पूरी दुनिया में अगर India को अपना क्लाउट बनाना है तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। तो गवर्नमेंट को डायरेक्टली बैन नहीं करना चाहिए, ट्रेडर्स को खुद ही ये डिसीजन ले लेना चाहिए। आपको क्या लगता है कि ये गवर्नमेंट बैन होना चाहिए या ट्रेडर्स का सेल्फ इम्पोज्ड डिसीजन होना चाहिए? comment बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। लेकिन ये इतनी बड़ी जिसको कहते हैं ठगी, दो दो सौ two hundred and three billion या I think billion dollars का उन्होंने सामान ख़रीदा है, चाहे वो रॉ मटेरियल्स हैं या फिनिश्ड फिनिश्ड मेडिसिन्स हैं, लेकिन वो उनकी पेमेंट नहीं की। अब वहाँ पे कई बार मैंने ख़बरों में सुना है कि कुत्ते के काटने की वैक्सीन नहीं है और बाकी सिंपल पैरासीटामोल वगैरह भी काफ़ी एक्सपेंसिव है और बाकी सारी मेडिसिन भी बहुत एक्सपेंसिव हैं। तो अगर इस तरीके से वो ये हरकतें कंटिन्यू रखते हैं तो India जैसे अगर इंडियन ट्रेडर्स डिनाई कर दें कि डायरेक्टली Pakistan को बेचने के लिए या क्रेडिट पे देने के लिए डिनाई कर दें, सबसे पहले मांगे कि आप पैसा दो फिर हम आपको मेडिसिन देंगे, तो वो कितना उनके लिए ट्रबल क्रिएट कर सकता है। और या फिर अल्टरनेटिव ट्रेड रूट से उनको लेनी पड़े, जैसे यूएई या और किसी अरब कंट्री के थ्रू मेडिसिन जाए तो भी उनको एक्सपेंसिव पड़ेगी। तो ये समझ से बाहर है कि वो ऐसे स्टेप्स क्यों ले रहे हैं जिनका उनको खुद को खुद से ही नुकसान है, क्योंकि India की ट्रेड को तो इससे कोई अफेक्ट होगा नहीं। मान लीजिए अगर लेस देन वन परसेंट भी वहाँ पे बेचते होंगे तो वो कहीं किसी और मार्केट को पकड़ लेंगे और वहाँ पे अपना जो है चीज़ें बेच देंगे। तो ये तो सिरे सिरे से समझ में न आने वाली बात है। आपको क्या लगता है कि Pakistan ऐसा क्यों कर रहा है और इसके क्या क्या रीजंस हो सकते हैं? प्लीज़ अपनी क्रिएटिविटी comment बॉक्स में ज़रूर दिखाइए। I would love to know that. उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको thumbs-up ज़रूर कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करके हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिए। तो मिलेंगे आपको अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay healthy, bye bye.